नमस्कार दर्शकों, ritam चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज है बारह अगस्त दो हज़ार चौबीस और दिन है सोमवार। विक्रम संवत है दो हज़ार इक्यासी, शक संवत है उन्नीस सौ छियालीस, संवत्सर है कालयुक्त और सूर्यदेव है दक्षिणायन, ऋतु है वर्षा, मास है श्रावण, पक्ष है शुक्ल और तिथि है सप्तमी, जो सात बजकर पचपन मिनट तक रहेगी। अब आप कहेंगे कल भी सप्तमी थी, आज भी सप्तमी है। वो इसलिए है क्योंकि कल जो सप्तमी चल रही थी पूरी रात सप्तमी ही रही है और आज सूर्योदय पर भी सप्तमी ही रह गई। और सूर्योदय पाँच बजकर पचास मिनट पे हुआ था, उसके बाद भी तिथि चलती रही सप्तमी और सात बजकर पचपन मिनट पर पूर्ण हुई। तो उदया तिथि के हिसाब से आज भी सप्तमी ही माना जाएगा। मतलब सप्तमी कल का सूर्योदय पे भी सप्तमी थी और आज के सूर्योदय पे भी सप्तमी है, तो इसलिए कल भी उदया तिथि के हिसाब से सप्तमी और आज भी सप्तमी हुई। राहु काल है सात बजकर उनतीस ए एम से लेकर नौ बजकर आठ ए एम तक। तो ये रहा आज के दिन का हाल। आइए देखें सभी राशियों का क्या हाल है। तो आइए मेष राशि से शुरू करते हैं। मेष राशि वालों को जो हाल दिख रहा है कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें आप कुछ नई चीजों के बारे में सोचेंगे, नई प्लानिंग करेंगे, नया डिस्कशन करेंगे और कुछ अच्छा डेवलपमेंट करने की कोशिश करेंगे अपने व्यवसाय में या अपने जॉब में। काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस होने का दिख रहा है, बशर्ते आप किसी नेगेटिव तरह थॉट्स में ना पड़े, नेगेटिव लोगों के साथ किसी तरह के उलझनों में या उनके डिस्कशन में, ट्रैप में ना आ जाएं। मतलब ऐसा होगा कि आपके थॉट्स आएंगे, विचार आएंगे और अच्छे तरीके से आगे बढ़ने के ऑप्शंस तो आपको मिल रहे हैं, लेकिन कुछ नेगेटिव थॉट्स भी आने का बन रहा है, नेगेटिव विचार भी आने का बन रहा है और नेगेटिव लोगों से भी आपकी मुलाकात या फिर संपर्क होने का बनता है। तो ऐसे में आपकी चॉइस है, आप अगर बुरे लोगों के साथ माथापच्ची करने लग जाते हैं तो कहीं तक नहीं पहुंच पाएंगे, बल्कि नुकसान भी हो सकता है। यदि सही तरीके से अपनी बुद्धि पर भरोसा करते हुए मिलजुल कर कर चलेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। खासतौर पे अपने पार्टनर के साथ, अपने साझेदारों के साथ डिस्कशन करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और पॉजिटिव थॉट्स के साथ, पॉजिटिव विचार के साथ अगर आप आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ने का स्कोप आपको मिलेगा और सफलता भी प्राप्त होगी। व्यवसाय में धन की प्राप्ति का योग भी दिख रहा है और आपसी पारिवारिक सामंजस्य भी बहुत अच्छा होने का दिख रहा है। किसी भी तरह की कोई परेशानी होने का नहीं दिख रहा है, इसलिए इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी को जरूर अवेल करें और अच्छे तरीके से आगे बढ़िए। अपने परिवार के साथ भी सामंजस्य स्थापित करके अपने जीवन में सुख चैन की प्राप्ति करने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यदि आप सफ़ेद रंग, पीला रंग और ऑरेंज रंग, नारंगी रंग प्रयोग में लेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इन सब से आपको काफ़ी सुकून मिलेगा और अच्छे तरीके से समय का सदुपयोग करने में काफ़ी मदद मिल जाएगी आपको। आइए दर्शकों देखते हैं वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा।
वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें आपके पारिवारिक जीवन में बहुत ही खुशियां होंगी, उत्सव होने के चांसेस भी बन रहे हैं, मतलब कोई शुभ कार्य हो सकते हैं या कोई शुभ बातें हो सकती हैं। तो इस तरह से काफ़ी अच्छा समय दिख रहा है। साथ साथ आपके व्यवसाय में भी काफ़ी अच्छा समय दिख रहा है, मतलब आपके व्यवसाय में ऐसा दिख रहा है कि अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करते हुए कुछ अच्छा प्रयोग करते हुए डेवलपमेंट करने के लिए पूरी कोशिश करेंगे और डेवलपमेंट होगा भी, मतलब आगे तरक्की होने के चांसेस भी बनते हैं। मतलब काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ने का स्कोप दिख रहा है और आप अच्छे तरीके से इनका सदुपयोग करेंगे तो आप बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ भी जाएंगे। कोशिश करें कि आज के दिन हरा रंग, सफ़ेद रंग और लाल रंग प्रयोग में लेंगे तो आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगा। उत्साह के साथ अपने जीवन के अपने महत्वपूर्ण समय का सदुपयोग करने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। आइए दर्शकों, अब देखते हैं मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आप चाहें तो अपने जीवन में तरक्की करने की कोशिश कर सकते हैं। यह समय आपके लिए लाभदायक है, लेकिन समझदारी से काम लेना पड़ेगा, क्योंकि कुछ ऐसा भी दिख रहा है कि आप अपने इनकम का स्रोत भी खो सकते हैं। मतलब ये भी हो सकता है कि आप किसी से डिस्कशन कर लें, किसी को बता दें कि आपके बिजनेस के सीक्रेट्स क्या है और वो व्यक्ति वही बिजनेस आपके सामने ही कर ले या आपके साथ चीटिंग कर ले, कुछ ऐसे होने के चांसेस बन सकते हैं। इसलिए आपको बहुत समझदारी से काम लेना पड़ेगा। अपने साझेदारों के साथ, अपने पार्टनर के साथ, अपने मित्रों के साथ, जिनके साथ मिल करके, सहयोगियों के साथ, जिनके साथ हम मिल करके कार्य कर रहे हैं, उनसे भी सावधान रहना बहुत ज़रूरी है कि उनसे भी धोखा हो सकता है, या फिर वो धोखा नहीं देंगे, अच्छे व्यक्ति हैं तो भी ऐसा हो सकता है कि उनको धोखा मिल जाए, जिसकी वजह से आपके ऑर्गेनाइजेशन को, आपकी संस्था को नुकसान हो जाए। तो मतलब कारण वही बनेंगे, ऐसा होने के चांसेस बन रहे हैं। तो उनको कोशिश करें कि उन पर बहुत ज़्यादा डिपेंड ना रहें, अपने आप पे डिपेंड होकर के चलेंगे तो अच्छा रहेगा। अपने बड़ों से सलाह लेना, अपने बड़ों से गाइडेंस लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इससे आपको धोखा नहीं होगा और आपको सपोर्ट भी बहुत अच्छा मिलेगा, जिससे आप किसी भी तरह की परेशानी से बाहर आ पाएंगे और समय का सदुपयोग करने में आपको थोड़ी आसानी हो जाएगी। कोशिश करें कि जो भी बातचीत कर सकते हैं, बातचीत से चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करें, हल निकालने की कोशिश करें, क्योंकि कोई भी बात चल रही है अगर, तो आप अगर खुद बातचीत करके समझदारी से डील करने की कोशिश करेंगे तो बहुत सारे बिजनेस डील्स आप कर सकते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स आप ले सकते हैं और इनकम भी प्राप्त करनी है तो बहुत अच्छे तरीके से आप बात करके अपनी वाणी से सामने वाले व्यक्ति से तगादा करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा कि आपकी बोलने की शैली बहुत अच्छी रहेगी और बहुत अच्छे तरीके से मधुर वचन से आप बात करके सामने वाले व्यक्ति को प्रभावित करके जो आपका हक बनता है वो आप प्राप्त कर पाएंगे। तो इस तरह से बहुत ट्रिकी होकर के समझदारी से अगर आप चलेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। हरा रंग, सफ़ेद रंग और पीला रंग आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगा। इन रंगों का प्रयोग अवश्य करें जिससे और भी आपको लाभ मिल जाए।
आइए दर्शकों, अब देखते हैं कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपके पारिवारिक जीवन में कुछ खुशियां होंगी। मतलब आपके घर में, आपके परिवार में, आपके कुटुंब में कुछ उत्सव होने के चांसेस बनते हैं, कुछ खुशियां होने की बात बनती है या फिर कुछ शुभ कार्य होंगे जिससे आपको बहुत आनंद प्राप्त होगा और आपको बहुत खुशी प्राप्त होगी। आप बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्वयं लेना चाहेंगे, मतलब अपने परिवार में मदद करना चाहेंगे। इसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा व्यस्त भी हो सकते हैं, जिस वजह से आप अपने कार्य में इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाएंगे। लेकिन मेरी सलाह रहेगी कि आप दोनों का सामंजस्य स्थापित करने की कोशिश कीजिएगा, जिससे पारिवारिक जीवन भी ठीक रहे, उत्सव भी ठीक रहे, शुभ कार्य भी हो पाए और आपका व्यवसाय भी जो प्रोफेशन या जॉब भी अच्छे तरीके से हो पाए। तो इस तरह से अगर आप करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि समय काफ़ी अच्छा है। यदि समय पर आप सदुपयोग करेंगे तो आप अच्छी तरीके से लाभ ले पाएंगे, आगे भी बढ़ पाएंगे और उत्सव भी अगर आप शामिल होंगे तो आपको आनंद आएगा, प्रसन्नता आएगी और आपको खुशी भी मिलेगी। कोशिश करें कि आज के दिन कम से कम दान से बचिएगा। दान करना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा, खासतौर पर आपके स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं रहेगा। अगर आप कोई वस्तु और धन का दान कर रहे हैं तो आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। हाँ, श्रम दान करना चाहते हैं, किसी की सेवा करना चाहते हैं तो अवश्य करें। अपने शरीर से किसी की मदद करना चाहते हैं, चाहे सेवा करके मदद करना चाहते हैं या किसी व्यक्ति को कहीं पहुंचा देते हैं, कहीं जाना है, जैसे किसी व्यक्ति को हॉस्पिटल पहुंचाना है या किसी व्यक्ति को कहीं ले जा ड्रॉप करना था कि भाई किसी जगह पहुंचाना था, जा नहीं पा रहे थे, कोई बुज़ुर्ग हैं, उनकी आप सहायता करना चाहते हैं, तो इस तरह से आप ऐसी सहायता कर सकते हैं। इसमें आप किसी वस्तु का दान नहीं करेंगे, किसी धन का दान नहीं करेंगे, लेकिन सेवा अवश्य करेंगे। तो ऐसी चीज़ें कर सकते हैं। या मंदिर धुलना है, मंदिर की सफाई करनी है, मंदिर को डेकोरेशन करना है, ऐसी चीज़ें करना आपके लिए चलेगा, लेकिन आपका वस्तु और धन का दान बिल्कुल न करें। तो इस तरह से सावधानी बरत के चलेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आपके लिए अच्छा रहेगा कि लाल रंग, पीला रंग और सफ़ेद रंग प्रयोग में लें तो ये रंग आपके लिए ऊर्जावान बना करके आपको इतना पावरफुल रखेगा कि आप सही तरीके से समय का सदुपयोग कर पाएंगे। तो आइए दर्शकों, अब देखते हैं सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। सिंह राशि वालों के लिए समय कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर सब कुछ ठीक रहेगा, मतलब व्यवसाय के मामले में बहुत अच्छा दिख रहा है, इनकम के मामले में भी बिल्कुल ठीक दिख रहा है, लेकिन सिर्फ एक दिक्कत दिख रही है, वो ये दिक्कत दिख रही है कि आप स्वयं अपने कार्य पे ध्यान नहीं देंगे, मतलब थोड़ी लापरवाही दिख रही है, अपने कार्य पे फोकस नहीं करेंगे, दूसरों पे ध्यान देंगे, आप बिजी रहेंगे औरों के साथ में या औरों के सेवा में, केयर करने में, ध्यान देने में। इस तरह से आप अपनी व्यवस्थ व्यस्तता रखेंगे, जिसकी वजह से आप चूँकि कार्य पे ध्यान नहीं देंगे, इसकी वजह से आपको पूर्ण रूप से लाभ नहीं मिल पाएगा। तो कोशिश करें आप सेल्फ असेसमेंट करें, अपने आप पे ध्यान दें, कहाँ गड़बड़ हो रहा है, ज़रूरत से ज़्यादा समय औरों पे तो नहीं दे रहे हैं। इन बातों पे अगर ध्यान देंगे तो पता चलेगा कि हाँ ऐसा है, और उसके बाद आप अपने आप पे भी ध्यान देने की कोशिश करें। दूसरों की मदद करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन स्वयं की मदद करना भी बहुत आवश्यक है। धरती पे एक इंसान और भी है, वो आप हैं, और आपकी सहायता करना भी धर्म है। तो इसलिए सबसे पहले आप अपने स्वयं की मदद करें, अपने आप को मजबूत करें, इस योग्य बनाएं जिससे आपको अच्छे धन की प्राप्ति हो, आपका व्यवसाय अच्छे से चल पाए और चल पाएगा भी और धन की प्राप्ति होगी भी, क्योंकि समय बहुत अच्छा है, अनुकूल है। तो इस तरह से जब आप मजबूत होंगे तो दूसरों की सहायता और भी बेहतर कर पाएंगे। तो इस तरह से अपने आप पे ध्यान दें और कोशिश करें कि आज के दिन लाल रंग, पीला रंग और हरा रंग प्रयोग में अवश्य लाएं, जिससे आपको बहुत अच्छी ऊर्जा प्राप्त होगी और सही तरीके से अपने कार्य पे ध्यान देने में काफ़ी मदद मिलेगी। आइए दर्शकों, अब देखते हैं कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपके व्यवसाय पे आप पूरी तरह से ध्यान नहीं दे पाएंगे। आपको धन की प्राप्ति तो होगी, लेकिन फिर भी आप व्यवसाय पे पूरी तरह से ध्यान नहीं दे पाएंगे। इसकी वजह से कई तरह की दिक्कत भी आ सकती है। आप अगर अपने व्यवसाय को बहुत अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज तरीके से चलाएंगे, उस पर ध्यान देंगे तो लाभ मिलने के चांसेस तो बन ही रहे हैं। बड़ों का सहयोग मिलने के चांसेस भी बनते हैं, वो भी आपको ठीक दिख रहे हैं, किसी तरह की दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आ रही है। लेकिन फिर भी यदि आप कोशिश करेंगे, सेल्फ असेसमेंट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप पूरी तरह से अपने काम में फोकस नहीं है, जिसकी वजह से आप बेनिफिट्स नहीं ले पा रहे हैं। तो इसलिए मेरी सलाह रहेगी कि आप अपने कार्य पे फोकस करें, बहुत ध्यान दें और सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज तरीके से अगर अपने कार्य को करेंगे तभी लाभ मिल पाएगा। नहीं तो आपके नेगेटिव थॉट्स आपके चल रहे हैं, आपके माइंड में कई तरह के नेगेटिव थॉट्स आते हैं और एक तरह से नेगेटिव माइंड चल रहा है, तो जब नहीं सफलता मिलेगी तो आपको फ्रस्ट्रेशन होगा और डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं। इसलिए आपको हमेशा ऑर्गेनाइज तरीके से सिस्टमेटिकली आगे बढ़ना ही पड़ेगा। कोशिश करें कि आज के दिन पीला और सफ़ेद रंग प्रयोग में अवश्य लें और हो सके तो आप महामंत्र का जाप करके ही दिन की शुरुआत करें, जिससे आपके अंदर किसी तरह की चिंता परेशानी ना आए और आप सही तरीके से दिन का सदुपयोग कर पाएँ। आइए दर्शकों, अब देखते हैं तुला राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन ऐसा दिख रहा है कि जिसमें आपको बड़ों का सहयोग, सीनियर्स का सहयोग ज़रूर मिलेगा और उनके सहयोग से आपके प्रोफेशन में, आपके व्यवसाय में या आपके जॉब में बहुत अच्छा डेवलपमेंट करने का मौका मिलेगा। मतलब उनकी सलाह से, उनकी एडवाइस से आप जो भी कार्य कर रहे हो बहुत ही रिफाइन हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से अपने कार्य को करके आगे बढ़ने में आपको बहुत मदद मिल जाएगी। आप कोशिश करें कि उनके साथ अच्छा तालमेल रखें और उनके लिए धन्यवाद करते हुए उनका ग्रैटिट्यूड रखें, जिससे आ, आगे भी आपके संबंध अच्छे रहें और आपकी वो मदद करते रहें तो अच्छा रहेगा। कोशिश करें कि अपने लाइफ पार्टनर की सहायता करें, क्योंकि आपके लाइफ पार्टनर के साथ, आपके जीवन साथी के साथ समय अच्छा नहीं चल रहा है, जिसकी वजह से आपके साथ सहयोग आपको नहीं मिल पा रहा है और आपके साथ बहुत अच्छा तालमेल नहीं हो पा रहा है। ऐसे समय में उनका साथ देना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके बुरे वक्त पे भी उनका साथ आपको प्राप्त होगा। इस तरह से एक दूसरे की मदद करते हुए जीवन जीना काफ़ी अच्छा रहेगा।
आप उनसे उम्मीद कुछ भी नहीं करें, लेकिन सहायता अवश्य करें। कोशिश करें कि आज के दिन आप हरा रंग, पीला रंग और लाल रंग प्रयोग में अवश्य लें। इन रंगों से आपको काफ़ी मदद मिलेगी, उत्साह भी रहेगा और साथ में सही निर्णय लेने में, सही डिसीजन लेने में आपको अच्छी ऊर्जा मिलेगी, जिससे आप आगे बढ़ पाएंगे। आइए दर्शकों, अब देखते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपके बड़ों से, आपके सीनियर से सहयोग तो नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी आप बहुत कुछ अच्छा कर पाएंगे। और सब कुछ अच्छा तभी कर पाएंगे जब प्रातःकाल महामंत्र का जाप करेंगे। जैसे मैंने आपको हमेशा बताया कि प्रतिदिन आपके लिए महामंत्र का जाप करना आवश्यक है, क्योंकि आप बहुत उलझे हुए परेशान से हैं और आप रहेंगे भी अगले साल, मतलब दो हज़ार पच्चीस मई तक आपके साथ ऐसी स्थिति बनी रहेगी कि आप मानसिक तौर पे बहुत चिड़चिड़े से रहेंगे, परेशान से रहेंगे और वस्तुस्थिति को समझ पाने के बजाय आप उलझ जाया करेंगे। मतलब सीधी सी चीज़ करने में भी कई बार उलझ करके उसको कॉम्प्लिकेटेड कर देंगे। ऐसी स्थिति, मानसिक स्थिति बन रही है और इसकी वजह से आप बहुत सारी चीज़ें ठीक से नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में क्या करना चाहिए? ऐसे में दो बातें बनती हैं, या तो आप बहुत डिप्रेशन का शिकार हो जाइए और परेशान रहिए, बहुत गड़बड़ समय चल रहा है, मेरे से गड़बड़ हो जाता है और डिप्रेशन में आ जाइए। और दूसरा तरीका ये है कि प्रातःकाल उठिए, स्नान करिए, महामंत्र का जाप करिए, चंदन का, श्वेत चंदन का टीका लगाइए, चंदन का इत्र प्रयोग में लें। इस तरह से करके आप अपने आप को बहुत अच्छी तरीके से नेगेटिविटी से बचा लीजिए और उसके बाद सारा दिन जो जो बेनिफिट्स मिल रहे हो बेनिफिट्स लीजिए और आनंदपूर्वक अपने दिन का सदुपयोग कर लीजिए। तो इसलिए आपके लिए यही बढ़िया रहेगा। आप ऐसा कर लें तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। कोशिश करें कि लाल रंग, पीला रंग, सफ़ेद रंग और हरा रंग, इन रंगों का कॉम्बिनेशन या इनसे संबंधित रंग आप धारण करेंगे या किसी भी वस्तु के साथ उन रंगों का प्रयोग लेंगे प्रयोग में लेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और दिन को सही तरीके से उपयोग में ला सकते हैं। सही तरीके से अच्छा अच्छे तरीके से अगर लाभ लेना चाहते हैं तो आप अपने सीनियर्स के साथ भी अच्छा तालमेल रखने की कोशिश कीजिएगा। हालांकि आपके काम तो नहीं आएंगे, लेकिन समय समय पर आपको उनकी सहायता चाहिए होगी। आपको उनसे सहायता पाने की उम्मीद करके आप उनको उनके साथ अच्छा तालमेल बिठाएंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। क्योंकि आपकी मानसिक स्थिति थोड़ी सी परेशानी वाली दिख रही है, तो ऐसे में बड़ों का सहयोग, सीनियर्स का सहयोग आपको मिलेगा तो बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा डिसीजन लेना और सही तरीके से अपने कार्य को करके सफलता की तरफ तरफ आगे बढ़ना। आइए दर्शकों, अब देखते हैं धनु राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आप की आपकी मानसिक स्थिति और आपकी ऊर्जा कम होने के बाद भी आपको अपने पार्टनर का, अपने साथियों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा, जिसकी वजह से आप बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ पाएंगे। आपका भाग्य आपका साथ दे पाएगा यदि आप उनका साथ लेंगे तो। मतलब आप मिलजुल करके अगर चलने की कोशिश करेंगे तो आप बहुत अच्छे निर्णय ले पाएंगे और बहुत अच्छे अच्छे तरीके से लाभ भी प्राप्त हो जाएगा, ऐसा दिख रहा है। मतलब स्वयं आप खुद ठीक तरीके से नहीं कर पाएंगे, थोड़ी एनर्जी आपकी डाउन दिख रही है, लो दिख रही है, लेकिन फिर भी आप अगर उनका साथ लेंगे तो उनके साथ से आपको इतनी अच्छी ऊर्जा मिलेगी जिस ऊर्जा से आपको लाभ प्राप्त हो जाएगा। मतलब फाइनल रिजल्ट अच्छा ही होगा, बेनिफिशियल ही होगा यदि आप अपने साथी के साथ मिलजुल करके चलेंगे तो। तो इसलिए बहुत अच्छी बात है, आप उनके हार्ड टाइम में अगर उनकी मदद की है तो निश्चित तौर पर आपको बहुत अच्छी मदद मिलेगी और आपका ये बुरा टाइम पता भी नहीं लग पाएगा कि आपका बुरा टाइम चल रहा है थोड़ा, और इस टाइम को आप सही तरीके से निकाल पाएंगे और लाभ भी ले पाएंगे। कोशिश करें कि आज के दिन हरा रंग और सफ़ेद रंग प्रयोग में अवश्य लाएं। आइए दर्शकों, अब देखते हैं मकर राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। मकर राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपको आपके पार्टनर के साथ, आपके साझेदारों के साथ सहयोग नहीं मिल पाएगा, उनका साथ नहीं मिल पाएगा, सीनियर्स का भी साथ नहीं मिल पाएगा और अगर आप लापरवाही करें तो आपके व्यवसाय में भी आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि आपको इनकम की प्राप्ति होएगी, मतलब धन की प्राप्ति करने में कोई दिक्कत नहीं दिख रही है। ऐसा भी होता है कि पहले जो कार्य किया उसका धन आपको अभी प्राप्त हो और अभी का जो कार्य आप गड़बड़ करेंगे उसके लिए तो आगे जाकर धन की प्राप्ति नहीं हो पाएगी। तो इसीलिए आपको निरंतरता मेंटेन करना है। इसीलिए कोशिश करिए कि आज के दिन किसी भी तरह से लापरवाही ना हो जाए, क्योंकि क्योंकि आपको सहयोग नहीं मिल पा रहा है और अगर आप और आपका व्यवसाय में भी कुछ वीकनेस, कुछ कमी दिख रही है, तो इसलिए ऐसे में आपकी जब व्यवसाय में लो एनर्जी दिख रही है तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। काफ़ी मेहनत करने की कोशिश करें तो अच्छा रहेगा। ऐसे में आपको जो सहयोग मिलेगा वो लाल रंग, पीला रंग से सहयोग मिलेगा और इससे ही आपको काफ़ी मदद मिल जाएगी। और आप इन रंगों का प्रयोग करेंगे तो आप इतनी ऊर्जावान रहेंगे कि सही तरीके से अपने कार्य पे फोकस कर पाएंगे और सही तरीके से आप बेनिफिट्स ले पाएंगे। आइए दर्शकों, अब देखते हैं कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें आपके व्यवसाय बहुत अच्छा चलेगा, आपके धन की प्राप्ति भी बहुत अच्छी होगी, लेकिन आपके जीवन साथी के साथ या पार्टनर्स के साथ आपका तालमेल बहुत अच्छा नहीं हो पाएगा। ऐसा भी हो सकता है कि आपके साथ दुश्मन जैसा व्यवहार करें या उनके आपस में कोई मतभेद हो जाए जिसकी वजह से ऐसा हो जाए, या ये भी हो सकता है कि उनके उनके स्वास्थ्य में कुछ खराबी है जिसकी वजह से आपका साथ नहीं दे पा रहे हो और बल्कि आपको उनकी मदद करनी पड़ जाए, ऐसा हो सकता है। ऐसे में मेरी सलाह रहेगी कि आप किसी भी तौर पे आप उनके साथ किसी भी तरह के मतभेद या कोई लड़ाई ना करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि उनका हार्ड टाइम चल रहा है। अगर वो आपसे नाराज़ भी है किसी वजह से तो देखिए कहाँ नाराज़गी है, उसको ठीक करने की कोशिश कीजिए, आपसी तालमेल बिठाने की कोशिश करें तो अच्छा रहेगा। बाकी व्यवसाय तो अच्छा चलने का बन रहा है, धन की प्राप्ति होने का भी बन रहा है, किसी भी तरह की कोई बाधा नहीं दिख रही है, इसलिए आपको कोई चिंता करने की आवश्यकता तो है नहीं कि इसकी वजह से आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जा रहा है, बल्कि आप बहुत मजबूत हैं। तो ऐसी मजबूती में किसी और के प्रति अगर आप अच्छा व्यवहार रखते हैं और उनकी सहायता करते हैं उनके बुरे समय में, तो बहुत अच्छी बात होगी। आप धन तो कमा रहे हैं, साथ साथ पुण्य भी कमा लेंगे। तो इस तरह से आप अगर चलेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। लाल रंग, पीला रंग और काला रंग बेहद अच्छा रहेगा, ऊर्जावान बना के रखेगा और जो अच्छे अच्छा समय दिख रहा है इसका अच्छे तरीके से सदुपयोग आप कर पाए, ऐसी आपको ऊर्जा मिलेगी।
आइए दर्शकों, अब देखते हैं मीन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ ऐसा दिख रहा है जिसमें पर आपको ऊर्जा तो अच्छी प्राप्त हो रही है, लेकिन आपके मन में कई तरह की नेगेटिविटी होने का बन रहा है। मतलब आपके मन में कई तरह का भय, कई तरह की इनसिक्योरिटी, ईगो भी आ रहा है, क्रोध भी आ रहा है। मतलब आपको कोई ऐसी बात लग जाएगी, छोटी छोटी बातें बुरी लगेंगी और आप, ये अच्छी बात यह है कि आप बुरा रिएक्शन मुंह से बोल करके नहीं करेंगे, आपके मन में ही नेगेटिविटी चलेगी, इसकी वजह से आपको मूड ऑफ सा रहेगा, ऐसा हो सकता है। तो क्या ज़रूरत है इन चीज़ों में पड़ने का, नेगेटिविटी में पड़िए ही मत, ईगो रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो कर रहा है परमात्मा कर रहा है। आप अगर आपको यकीन नहीं है तो आप अपनी धड़कन रोक करके देखिए, नहीं रुकती है तो यकीन मानिए कि आप पर परमात्मा का नियंत्रण है और जो हो रहा है परमात्मा की मर्जी से हो रहा है। उसके शरीर का, उसके मन का, उसकी बुद्धि का सम्मान करिए। आपको शरीर मिला है, इसका सदुपयोग करिए। मन को भी अच्छा रखिए, स्वस्थ रखिए, प्रसन्न रखिए और साफ सुथरा रखिए, मतलब कोई बुरे विचार आने मत दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि ऐसा बुरे विचार ना आए तो आपके इसके लिए बहुत अच्छा रहेगा, प्रातःकाल नहा धोकर आप महामंत्र का जाप कर लीजिए, इससे आपके अंदर बहुत शांति आ जाएगी, किसी तरह की नेगेटिविटी नहीं आएगी। महामंत्र जो नए दर्शक हों उनके लिए फिर से बता देते हैं, महामंत्र है हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। बहुत आसान मंत्र है लेकिन बहुत ही पावरफुल मंत्र है। जब आप जाप करते हैं तो आपके मन में जो नेगेटिविटी होती है, नेगेटिव थॉट्स होते हैं, वो सारे समाप्त हो जाते हैं और आपका माइंड ब्लैंक हो जाता है एक तरीके से। बस सलाह ये रहेगी कि आप जो भी आज के दिन कार्य करने हो उस कार्य को आप लिख लें कागज़ पर, वन टू थ्री करके वन बाय वन लिखते जाएं और एक काम जैसे जाप कर लें उसके बाद एक बिल्कुल मन खाली होगा तो उसमें पर आप पहला कार्य जो लिखे थे वो कार्य करें, दूसरा फिर कार्य करें, टिक लगाते जाएं तो आपको शाम तक पता चलेगा कि आप जो भी काम करना चाहते हैं तो सारा कंप्लीट करने, क्योंकि आपका दिमाग बिल्कुल शांत है और शांत मन से जो भी कार्य करेंगे अच्छे तरीके से कर पाएंगे और सफलता भी प्राप्त कर पाएंगे। तो इस तरह से अपने आप को संभाल लें, नहीं तो दिन सही तरीके से आप नहीं बिता पाएंगे। और अगर सही तरीके से जाप वगैरह कर लेते हैं तो आप बहुत अच्छे तरीके से दिन का सदुपयोग कर पाएंगे। कम से कम एक माला कीजिएगा, लेकिन ज़्यादा माला करना आपके लिए अच्छा रहेगा, एक से ज़्यादा सोलह माला तक कर सकते हैं, सोलह माला तक करना तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो इस तरह से आप दिन का सदुपयोग करें। कोशिश करें कि आज के दिन पीला रंग, हरा रंग और लाल रंग, तो लाल बल्कि अवॉइड करें, लाल की जगह गुलाबी रंग प्रयोग में लें और सफ़ेद रंग प्रयोग में लें। इन सब रंगों से काफ़ी अच्छा रहेगा। इन रंगों से आपको सही तरह के निर्णय लेने में डायनेमिक एनर्जी मिलेगी और आपको समय का सदुपयोग करने में काफ़ी मदद मिल जाएगी। यह था दर्शकों आज के दिन का हाल। उम्मीद करते हैं आप सभी का दिन बहुत अच्छा जाएगा। कल फिर मिलते हैं कल का हाल बताने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।